Hello friends, welcome to my channel. आज की ये Paneer की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत स्पेशल बनने वाली है, क्योंकि इसमें हमें कोई मेहनत ही नहीं करनी है, कोई कटिंग चॉपिंग का काम नहीं करना है, प्याज टमाटर की प्यूरी नहीं बनानी है और टेस्ट में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। बनाने में एकदम आसान है। जो आप Paneer की सब्ज़ी बनाते हैं उससे इसका टेस्ट डिफरेंट आने वाला है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद कुछ इसमें हम मसाले डालेंगे। तो वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच नमक डाल देंगे। थोड़ी सी हम इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे और सबको एक बार स्पून से अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम Paneer लिया है, जिसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। तो Paneer के पीसेस को हम इस मसाले में डाल के अच्छे से कोट कर देंगे। आप Paneer कितना ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप मसाले की क्वांटिटी को यहाँ कम ज़्यादा कर सकते हैं। सारे Paneer के पीसेस को डालने के बाद अभी हाथों से हम अच्छे से Paneer को सारे मसालों पे कोट कर देंगे, जिससे कि सारे मसाले अच्छे से Paneer के ऊपर लग जाए। तो आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छे से Paneer के ऊपर कोट हो रहे हैं। अभी इसे हम ऐसे ही 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि इनका फ्लेवर भी Paneer के अंदर आ जाए। यहाँ मैंने सात से आठ काजू लिए हैं, जिन्हें चॉप कर लिया है और 10 मिनट के लिए इन्हें गर्म पानी में सोख कर दिया था। काजू अभी सॉफ्ट हो गए हैं, तो पानी के साथ ही काजुओं को हम जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे एकदम स्मूथ पीस लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं काजू की मैंने एकदम स्मूथ प्यूरी बना ली है। एक कप मैंने यहाँ पे दही लिया है। दही को अभी हम थोड़ा सा फेंट लेंगे, जिससे कि ये भी स्मूथ हो जाए। दही आपको ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। तो दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। अभी जो काजू की हमने प्यूरी बनाई थी वो हम इसमें डाल देंगे। ऐसा करने से जब दही हम सब्जी में डालेंगे तो दही हमारा फटेगा नहीं। काजू की प्यूरी और दही दोनों को आपस में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों में हम यहाँ सवा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर। सारे मसालों को अब हम दही में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह दही में सारे मसाले डालने के बाद फिर जब हम ये दही सब्जी में डालते हैं तो दही के फटने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो अच्छे से हमने मिला लिया है और ये हमारा दही, काजू और सारे मसालों का एक पेस्ट बनके तैयार है, जो हमारी सब्जी को टेस्टी बनाएगा।
दस मिनट हो चुके हैं Paneer को भी मैरिनेट होते हुए। यहाँ पैन में मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल को अब हम पैन में सब तरफ फैला लेंगे और Paneer के पीसेस को इसमें डाल देंगे। Paneer को हमें यहाँ पे शैलो फ्राई करना है। मैंने ऑयल की क्वांटिटी बहुत कम डाली है, आप यहाँ चाहे तो ज़्यादा ऑयल भी डाल सकते हैं। तो सारे Paneer के पीसेस हम इसमें डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए हम इन्हें उलटते पलटते हुए दोनों तरफ से हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस तरह मसालों के साथ Paneer को मैरिनेट करके फिर ऐसे फ्राई करके सब्जी में डालने से टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। इन्हें हम ऐसे उलटते पलटते रहेंगे। एक दो मिनट बाद अभी हम यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ अदरक इसी में ही ऐड कर देंगे। आप चाहे तो बाद में सब्जी में भी इसे डाल सकते हैं, बट मैं यहीं पे ही डाल के इसे फ्राई कर लूँगी, जिससे कि इनका टेस्ट भी Paneer के अंदर अच्छे से आ जाएगा। फिर से हम एक मिनट के लिए लास्ट चलाते हुए ऐसे फ्राई कर लेंगे। तो ये Paneer पर अच्छी सी कोटिंग आ चुकी है, इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। तो गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं और इसे निकाल लेंगे। सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में हम एक टीस्पून जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। कुछ मैंने यहाँ पर खड़े मसाले लिए हैं, जैसे दालचीनी, छोटी इलायची, लौंग। आपके पास जो अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। आधा चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें जीरा डाल देंगे। सबको एक बार अच्छे से मिला लेंगे और जीरा को चटकने देंगे। दो मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्च ली है, इसे भी डाल के तेल में एक बार हम मिला लेंगे। गैस का फ्लेम हम एकदम लो कर देंगे और हम यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा कम लाल मिर्च पाउडर। इसे डाल के तेल में एक बार अच्छे से मिलाएंगे। फिर थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे, जिससे कि हम जब दही डालें तो दही फटे नहीं, टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन आ जाए। अभी जो हमने दही का मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो ही रखना है और इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें बॉईल ना आ जाए। अगर आप चाहें तो गैस का फ्लेम बंद करके भी दही को डाल सकते हैं। फिर उसके बाद अच्छे से मिला लीजिए और गैस का फ्लेम ऑन कर दीजिए। तो लगातार हम इसे चलाते रहेंगे और एक बॉईल आने का वेट करेंगे। इस तरह हमारा दही फटेगा नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही और पकाते रहेंगे, जिससे कि दही अपना ऑयल रिलीज़ कर दे। तो अभी आप देख सकते हैं दही ने भी अपना ऑयल रिलीज़ कर दिया है। यहाँ पर हम कुछ और मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी जिसे हम पाम में ऐसे क्रश करके डालेंगे। सब्जी में अभी हमने नमक नहीं डाला है तो स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। Paneer को मैरिनेट करते टाइम भी हमने नमक डाला था, तो नमक आप यहाँ पे देख के ऐड कीजिए। फिर से एक बार हम मिला लेंगे।
सब्जी की ग्रेवी हमारी बन चुकी है। अब लास्ट में इसमें हम फ्राई किए हुए Paneer के पीसेस डाल देंगे। जैसे मैं ये सब्जी Paneer के साथ बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे आलू के साथ भी बना सकते हैं या भिंडी के साथ भी बना सकते हैं। सेम आप आलू और भिंडी को भी पहले थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए, उसके बाद यहाँ सब्जी में ऐड कीजिए, तो ये सब्जी बहुत टेस्टी बनने वाली है। दो तीन मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही पका लेंगे। सब्जी की कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। आपको सब्जी कितनी पतली या गाढ़ी चाहिए। अभी ये आपको थोड़ी पतली लग रही है, बट जैसे ही ये थोड़ी ठंडी होती है ये गाढ़ी हो जाती है। दो से तीन मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं सब्जी हमारी बनके तैयार है। सब्जी में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो गैस का फ्लेम हम बंद करते हैं, इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। दो मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं सब्जी की थिकनेस थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। लास्ट में इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, इसे अच्छे से मिला लेंगे और चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं। तो ये हमारी बिना प्याज लहसुन टमाटर के बहुत ही टेस्टी dahi paneer की सब्ज़ी तैयार है, जिसे आप नान, पराठा, चपाती, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बनाने में भी बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thanks for watching.